Wings ek Udaan. आज FINANCE INSPECTOR का एग्ज़ाम था और ये एग्ज़ाम में कैसा Pattern रहा, क्या सेफ कट ऑफ हो सकता है, क्या सेफ Attempt हो सकता है, इस सब बारे में बात करेंगे। आप लोग जो भी चैनल पे नए हैं, don't forget to subscribe the channel. इस चैनल पे आपको हर एक सरकारी नोटिफिकेशन और एग्ज़ाम के रिलेटेड इन्फॉर्मेशन सबसे पहले पहुंचाने की कोशिश की जाती है। तो दोस्तों, ये आज FINANCE INSPECTOR का एग्ज़ाम था, 2020 की नोटिफाइड पोस्ट थी, हो नहीं रहा था, फाइनली हो चुका है आज, और पोस्टें भी कम थी और एग्ज़ाम भी बहुत ही ईजी टू मॉडरेट लेवल का आया था। मैं बता दूं आपको कि जितना भी पेपर आया है, चाहे जीएस था, चाहे फाइनेंस था, चाहे रीजनिंग था और चाहे आपका इंग्लिश था, ईजी टू मॉडरेट लेवल का था, डिफ़िकल्ट बिल्कुल नहीं कहा जा सकता। यहाँ तक कि जितने लोगों से मैंने बात की और ख़ुद भी मैंने पेपर देखा, तो ये अगर मैं बात करूँ FINANCE SUB INSPECTOR से, उससे भी किसी सेंस में आसान आया था, उससे भी ज़्यादा ईजी था कंपेरेटिवली। तो मैं आपको सवाल दिखा भी देता हूँ जिससे आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि पेपर कैसा था। देखिए, जीएस के क्वेश्चन में देखिए, जैसे कि पूछा है first education minister of India, Buddhist site Vaishali Nanda कहाँ पर है, इक्वल डेज इक्वल नाइट्स किसको कहते हैं, मतलब ज्योग्राफी के स्टार्टिंग में ही पढ़ लेते हैं हम ये कि इक्विनॉक्स जो होता है, सॉल्स्टिस, विंट समर सॉल्स्टिस में सबसे लंबा दिन होता है, विंटर सॉल्स्टिस में सबसे लंबी रात होती है, ये सब चीज़ें। बेसिक जियोमॉर्फोलॉजी सवाल कि भाई सबसे आउटर मोस्ट सॉलिड पार्ट को क्या कहा जाता है, क्रस्ट कहा जाता है, बहुत ही सिंपल सिंपल। हाँ जी, सबसे सेवन्थ लार्जेस्ट कंट्री कौन सी इंडिया में लैंड एरिया, तो ये भी वो आपको पता चल जाएगा कि इंडिया ही है। So on and so forth जो भी है। साइरस एंड क्यूमुलस क्या होते हैं, टाइप्स ऑफ क्लाउड्स होते हैं कि माउंटेन्स होते हैं कि सॉइल होते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी क्या है, तो आप देखेंगे कि बहुत ही ईजी सवाल है। ये सारा जीएस का पोर्शन मैं डिस्कस करूंगा अलग वीडियो बना के, फिलहाल मैं आपको सिर्फ दिखा रहा हूँ। हाँ भाई बताइए कि ये सवाल देखिए, ये सवाल दोबारा रिपीट हुआ है पंचायती राज वाला, ये FINANCE SUB INSPECTOR में भी था कि इंडिया में पंचायती राज स्ट्रक्चर कितने टीयर का है, टू टीयर का है, थ्री टीयर का क्या है, दोबारा रिपीट हुआ ये। सिमिलरली ये model code of conduct election year है, तो एक्सपेक्टेड था कि इस पर सवाल आए। रिप्रेजेंटेशन पीपल एक्ट कब पास हुआ था, बाई कैमरल लेजिस्लेचर कहाँ पर है, बहुत ही ईजी सवाल। Who presides over the joint sitting of Lok Sabha Rajya Sabha, तो उसका आंसर एक्चुअली स्पीकर है। तो कहने का मतलब ये कि मैंने जो हमारे फैकल्टी मेंबर हैं फाइनेंस के, उनसे भी बात की, तो उन्होंने बताया कि ईजी सवाल आया था फाइनेंस का भी, ईजी सवाल थे बिल्कुल, कोई इतना मतलब अगर बोलूँ तो मॉडरेट कह सकते हैं कुछ सवालों को, बट डिफ़िकल्ट कोई नहीं था। सो, सबसे पहली बात ये कि जो ये पूरा का पूरा पेपर है, Pattern और वेटेज दोनों का ध्यान रखा गया। जो Pattern है अभी तक हम देखते आ रहे हैं, जो एसआई का Pattern था, JKPSI का, सॉरी एफएसआई का, FINANCE SUB INSPECTOR का Pattern था, वही Pattern फॉलो किया जा रहा है, same to same FINANCE INSPECTOR का भी था। दूसरी बात, वेटेज का भी बराबर ध्यान रखा गया, जो जो सिलेबस में मेंशन था उस सबसे सवाल पूछा गया। तीसरी बात, अगर मैं एक Pattern की बात करूं कि मैच द कॉलम और एलिमिनेशन वाला जो चीज़ है वो नहीं देखने को मिली, मैच द कॉलम जो है वो नहीं देखने को मिली, जो एलिमिनेशन मेथड था वो चीज़ यहाँ नहीं, जो एसआई में था वो यहाँ पर नहीं था, तो मैच द कॉलम वगैरह वगैरह यहाँ पर नहीं था।
It was not asked. तो ये Pattern सिंपल सिंपल सवाल थे, सवाल और चार ऑप्शन थे, कोई भी मल्टीपल स्टेटमेंट वाला सवाल नहीं। तो ये Pattern भी आप देख लो कि मल्टीपल स्टेटमेंट वाला एक भी सवाल नहीं है कि one and two, two only, multiple statement वाले सवाल भी इनने नहीं पूछे। तो उसके अलावा ओवरऑल बात की जाए अगर रीजनिंग की या मैथ्स की, जो रीजनिंग है इसमें, उस वो भी कोई ख़ास डिफ़िकल्ट लेवल की नहीं थी। तो जहाँ तक बात की जाए रीजनिंग की, अगर मैं रीजनिंग पे आपको लाऊं तो आपको देख के पता चलेगा कि रीजनिंग भी बड़ा आसान लेवल का था, बहुत ही कोई हाई फाई नहीं था, ईजी लेवल का रीजनिंग था, मतलब ईजी टू मॉडरेट कह सकते हो आप, डिफ़िकल्ट तो बिल्कुल नहीं था, है ना। तो ईजी टू मॉडरेट लेवल, इसका मतलब ये है ओवरऑल कि Pattern जो है वो फॉलो किया जा रहा है। एक बात बोलूँ, ईजी टू मॉडरेट है बेशक, बट ऐसे कोई रिडिकुलस सवाल भी नहीं है, अच्छे सवाल हैं, not bad, जितने भी तैयारी की सबको आना ही चाहिए। ये थोड़ा सा डिफिकल्ट लेवल हाई हो जाता है तो जो मेहनत ज़्यादा करते हैं उनको ज़्यादा फायदा होता है, तो थोड़ा सा डिफिकल्ट लेवल मतलब मॉडरेट की तरफ ज़्यादा चाहे तो ज़्यादा बेटर है। और उसके अलावा मैं बता दूं आपको कि क्योंकि एग्ज़ाम डिफ़िकल्ट एग्ज़ाम जो है आ, आसान आया है, दूसरा नंबर ऑफ़ पोस्ट कम है, तो कट ऑफ काफ़ी हाई जाने की प्रोबेबिलिटी है। आंसर की आएगी, लोगों से बात करेंगे तो ज़्यादा बेटर आइडिया मिल पाएगा। कंप्यूटर भी देख लीजिए, कंप्यूटर भी उतना कोई हाई फाई नहीं आता, मॉडरेट लेवल का था, ईजी भी बिल्कुल नहीं बोलूँगा मैं, मॉडरेट लेवल का था, तो उतना हाई फाई लेवल का नहीं था। और ये मैं बताऊँ आपको कि कट ऑफ की अगर बात करें हम, तो ज़रा कट ऑफ की बात की जाए, सेफ Attempt जो है, सेफ Attempt आपको मैं बताऊं कि इसमें 105 टू 110 तक आपको करना चाहिए था, क्योंकि कट ऑफ बहुत हाई जाने वाला है, सवाल ईजी है। उसके अलावा कट ऑफ जहाँ तक बात की जाए 100 105 प्लस ही जाना चाहिए, जहाँ तक मुझे लग रहा है। फिलहाल अभी बोलना बड़ा वाइल्ड चीज़ है, लेकिन कट ऑफ काफ़ी हाई जाएगा। वैसे भी सीटें कम थी और पेपर भी आसान आ गया, तो जो लोग भी लगातार प्रिपेयर कर रहे थे तो शायद कट ऑफ आ जाएगा। बट अभी कट ऑफ की बात नहीं करते जब तक हमारा आंसर की नहीं आती है। आंसर की आएगी, देखेंगे कोई गलतियाँ वलतियाँ तो नहीं। हालांकि FINANCE INSPECTOR वाले एग्जाम में ये पता चल रहा है कि गलतियाँ अब बहुत कम हो रही हैं। FINANCE SUB INSPECTOR के आंसर की में बहुत, मतलब मैं कहता हूँ एक भी गलती नहीं है। हाँ, दो सवाल जो है आंसर की में चेंज होने चाहिए, वो भी इंग्लिश के हैं, तो भी सब्जेक्ट टू इंटरप्रिटेशन है, लेकिन काफ़ी हद तक आसान पेपर था। तो मुझे उम्मीद है जितने लोगों ने भी मेहनत की उनको ये इनका सिला ज़रूर मिले। और हम जल्दी ही ये पूरा पेपर डिस्कस करेंगे, जीएस का पूरा पोर्शन, इंग्लिश का पूरा पोर्शन सारा डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों एक बार आपको मैं और बता दूं कि एक न्यूज़ मार्केट में बहुत रही कि JKPSI ये बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। JKPSI और जो कांस्टेबल की पोस्ट हैं ये जल्दी ही नोटिफाई होने वाली हैं। अगर हम न्यूज़पेपर्स और बाकी चीज़ों का भरोसा करें तो रेलेवेंट डिटेल्स के तहत जो है अब काफ़ी हद तक आ, मैं बताऊं आपको कि एग्ज़ाम दो मतलब जो नोटिफिकेशन है बारह दिन के अंदर अंदर आने की प्रोबेबिलिटी है। सो, इसके लिए हमारा कोर्स भी लॉन्च हो चुका है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वो आप देख के उसके उसको चेकआउट कर सकते हैं। डेली बेसिस पे नई वीडियो अपलोड हो रहे हैं। JKPSI का भी कोर्स आज लॉन्च होने वाला है विद द लेटेस्ट रिकॉर्डिंग्स। कोई भी पुरानी रिकॉर्डिंग नहीं है कि पुरानी रिकॉर्डिंग चेप दें आपको, सब कुछ नया रिकॉर्ड हो रहा है, अपडेटेड कंटेंट है, अपडेटेड करंट अफेयर बनाया जाएगा, अपडेटेड लेक्चर सीरीज़ है। और लेक्चर सीरीज़ जो है वो स्क्रीन रिकॉर्डर नहीं है जैसा अभी आप देख रहे हैं, वो सारा बाई फेस है स्मार्ट बोर्ड पे, क्योंकि क्लासरूम एनवायरनमेंट को रेप्लिकेट करने की हमने कोशिश की है। तो ये पेपर को पूरा डिस्कस करेंगे हम आज ही शाम तक, जीएस का डिस्कशन भी आ जाएगा। तो thank you so much for joining and will be back with more updates. Thank you.
इसमें ब्रेक नहीं करना है। कोई बात नहीं।
बहुत जल्दी होती है यार आपको बात करने की, मुझे अपलोड करना है वीडियो, मैं एडिट करने का टाइम भी नहीं। आ गई आपकी आवाज़, अब सुनते रहो दुनिया।
कोई बात नहीं, मैंने कौन सी खतरनाक बात बोली।